हेलो प्रेंड आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है तो आज हम बनाने वाले हैं ये लेस्षून और प्याज वाली चेटपटी और मसालेदार भिंडी जो की बहुत ही जटपर तरीके से बैन कर तयार होने वाली है यहाँ पर ली हुई है मैंने 500 ग्राम बिंडी बिंडी को हमने अच्छे से साप कर लिया था तो यहाँ बिंडी को हमने अच्छे से साप करके सुखा लिया है यहाँ पर मैंने ली हैं तीन पीस प्याज के तो यहाँ मैंने बिंडी को कट करना शुरू कर दिया है तो यहाँ पर हम भिंडी को कट करे ले रहे हैं यहां मजे बहुत बारीक बिंडी नहीं काटनी है मीडियम साइज में कट करना है मुझे भिंडी हमने आप पर ताजी और मुलायम ली हुई है जिससे कि हमारी बिंडी जट पर बनके तयार होने वाली है अगर आप ताजी बिंडी का यूच करते हैं तो इस अबजी बहुत ही जल्दी बनने वाली है तो यहां मैंने बिंडी को कट कर लिया है और इसके बाद मैंने आपर प्याज को भी कट कर लिया है प्याज मुझे इस तरह कट करना है उपर से बढ़े आकार में निकालना है और इसके बाद जो नीचे का भाग बचता है उसको मुझे बारी कट कर लेना है तो यहां मैंने सारे प्याज को इसी तरह कट कर लिया यहां लिया कुछ लेसुन की कलिया और हरी मिर्च इसके बाद मै में आच्छे से गरम हो जाने देंगे ज़ार में हाटों से मसल के डाल दिया जवाएन थोड़ी सी ही हो इसारी चीजों को हमने पका लिया इसके बाद मैं डाल दिया इसमें लइसून लाइसन को हम हलका ब्राउन कर लेंगे और यहां पर डाल दी हरी मिर्च इनको हम हलका हलका प्तेल में फ्राई करें ले रहे हैं सारी चीजों को फ्राई होने अग बाद इसमें डाल दिया है मैंने प्याज प्याज को मैंने एक साथ ही डाल दिया है तो प्याज को हम कच्चापन दूर हो जाए इतना पकाएंगे तो यहां मैंने प्याज को पका लिया इसके बाद डाल दिया भिंडी भिंडी को हम प्याज में मिला दे रहे हैं यहां मुझे गैस का फिलेम दीमा रखना है तो इसके बाद डाल दिया है मैंने याप पर हल्दी पाउडर हल्दी को भी मैंने मिला दिया एच्छे से तो इसके बाद डाल दिया है यहां पर भुने हुए जीरे का पाउडर एक चम्मत धनिया पाउडर आदी चम्मत लाल मिर्च इसको भी हम अच्छे से मिला दे रहे हैं यहाँ पर डाल दिया है आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर इसके बाद डाल देंगे नमाग नमाग डालने के बाद हम इसको टमाटर कट किये हुए थे हमने बड़े आकार में तो इसको भी हमने डाल दिया है यहाँ पर मैंने एक टमाटर का इस्तेमाल किया हुआ था यहाँ मुझे धीमे आच में पकानी है बिंडी यहाँ मैंने इसको पांच मिनट के लिए ढग दिया था और बिंडी हमारी बनकर हो गई है तयार यह सबजी बहुत ही जटपर तरीके से और बहुत ही टेश्टी बनके तयार होती है आप इसको दाल के साथ परेटा के साथ लंच बॉक्स में बना सकते हैं इसी के साथ आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और कमेंट करके बताएं कि हमारी सबजी कैसी बनी हुई है इसी के साथ हम वीडियों का एंड करते हैं मिलेंगे नेच्ट वीडियों में एक नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाए